में महँगाई अपनी चरम सीमा पर है, लेकिन इनका कोई स्टेटमेंट नहीं आता, कोई बयान नहीं आता। और जब विपक्ष में थी, तब ये सरकार को दोषी कहती थी, आज इस सरकार में है, तब विपक्ष को करती हैं। इतना हमारा प्रशासन डरा हुआ है कि उसको हाथ जोड़ने की नौबत आन पड़ी है। मतलब सरकार के खिलाफ अगर प्रशासन नहीं बोलेगा तो अभी तो उसको हाथ जोड़ने पड़ रहे हैं। आने वाले समय में वही हश्र होगा जो S T S C minority के समाज के लोगों का हो रहा है। प्रशासनिक व्यवस्था को टारगेट करते हुए लिखा कि हमारी जो प्रशासन व्यवस्था है वो गांधी जी के तीन बंदर बने हुए ना उसको कोई दिखाए, ना कुछ से कुछ दिखाई देता है, ना सुनाई देता है, और बोलना तो दूर की बात है। नमस्कार, मैं निधि रतन, आप देख रहे हैं National Dastak. बहुजन समाज के लिए तथा महिला वर्ग और इसके साथ इस देश के बहुसंख्यक लोगों के लिए एक बेहद बहुत बड़ी खुशखबरी है। जी हाँ, 170 साल बाद प्रथम शिक्षिका सावित्रीबाई फूले को राज्य के सम्मान से सम्मानित किया गया। ये सम्मान राजस्थान सरकार के द्वारा मिला गया और हर साल सावित्रीबाई फूले की याद में शिक्षिका दिवस मनाया जाएगा। मतलब ये बहुजनों के लिए काफ़ी बेहद दिलचस्प रखने वाली खुशखबरी है और महिलाओं के लिए खासकर, क्योंकि महिलाओं के लिए उन्होंने विशेषकर शिक्षा के वर्ग में जो उन्होंने काम किए वो काफ़ी महत्वपूर्ण है। हर वर्ग की महिलाओं को सावित्रीबाई फूले को पढ़ना चाहिए और सावित्रीबाई फूले की तरह बनना भी चाहिए। इसके साथ ही हम आपके सामने और खबरें लेकर आए हैं। सबसे पहले ये वीडियो देखिए, ये महोदय SMRITI IRANI जी हैं। जी हाँ, जब ये विपक्ष में थी तब का इनका ये भाषण है। भाषण में ये महँगाई के खिलाफ अपना प्रदर्शन कर रही हैं, अपनी जुमलेबाजी कर रही हैं। जुमलेबाजी ही कहा जाएगा क्योंकि आज जब ये विपक्ष में थी तब महँगाई के खिलाफ ये अपनी महिला विंग को लेकर सड़कों पे उतरने वाली थी। आज ये सत्ता में है, महँगाई अपनी चरम सीमा पर है, लेकिन इनका कोई स्टेटमेंट नहीं आता, कोई बयान नहीं आता। और जब विपक्ष में थी तब ये सरकार को दोषी कहती थी, आज इस सरकार में है तब विपक्ष को करती हैं। मतलब इन लोगों का जो एजेंडा होता है वो सरकार की नीतियों को कैसे लागू किया जाए और जनता को कैसे भ्रमित किया जाए, इनको बखूबी आता है। दूसरी बड़ी खबर है, भीम आर्मी के चीफ चंद्रशेखर रावण वो मध्य प्रदेश गए हैं और उन्होंने नेमावर कांड को लेकर सरकार से सवाल किया है, सरकार के खिलाफ निशाना साधा है। इसके साथ ही दिलीप मंडल लिखते हैं कि भीम आर्मी चीफ ने नेमावर पहुँचने के बाद अब एमपी सरकार के इस मामले को दबाना आसान नहीं होगा। आदिवासियों के नेतृत्व में इस आंदोलन में दलितों और पिछड़ों से जुड़े जाने के मध्य प्रदेश में राजनीतिक वातावरण बदलेगा और अत्याचार कम होंगे। उन्हें ओबीसी के 27 परसेंट आरक्षण का समर्थन करना चाहिए। मतलब कि वो मध्य प्रदेश गए हैं, उन्होंने मध्य प्रदेश सरकार के खिलाफ निशाना साधते हुए कहा है कि अब बहुजनों पे अत्याचार नहीं चलेगा। बहुजनों के खिलाफ लगातार जिस तरीके से वीडियोस आ रही थी हमारे सामने कि उनके प्राइवेट पार्ट में डंडा डाल दिया और महिलाओं का चीरहरण कर दिया गया और किस तरीके से यूपी पुलिस की बर्बरता हमारे सामने आ रही थी। लगातार इन वीडियोस को हमने पिछले महीने में जितनी वीडियो हमने देखी, इतना क्राइम हमारे देश में बढ़ चुका है, इतनी वीडियोस आती हैं, लेकिन बहुजनों, पिछड़े वर्गों के लोगों के लिए, S T S C minority समाज के लिए, हक के लिए कोई खड़ा नहीं रहेगा। हमारी सरकार नहीं बोलेगी, हमारी प्रशासनिक व्यवस्था नहीं बोलेगी। ये देखिए यूपी, यूपी पुलिस की हम आपको बर्बरता दिखाएंगे। लगातार यूपी पुलिस का वीडियोस वायरल जो हो रहा है, पंकज झा ने वीडियो शेयर किया है और वो लिखते हैं कि यूपी के इटावा में एसपी सिटी प्रशांत कुमार हाथ जोड़कर नेताओं से कह रहे हैं कि आपके लोगों ने हमें थप्पड़ मारा। मतलब कि सोचिए पुलिस का किस तरीके से शर्मनाक वीडियो हमारे सामने आता है कि पुलिस को इंसाफ करने के बजाय, जस्टिस के साथ खड़ा होने के बजाय वो हाथ जोड़कर माफी मांगते हैं कि आपके लोगों ने हमें थप्पड़ मारा। इतना हमारा प्रशासन डरा हुआ है कि उसको हाथ जोड़ने की नौबत आन पड़ी है। मतलब सरकार के खिलाफ अगर प्रशासन नहीं बोलेगा तो अभी तो उसको हाथ जोड़ने पड़ रहे हैं। आने वाले समय में वही हश्र होगा जो S T S C minority के समाज के लोगों का हो रहा है। तो इसलिए प्रशासनिक व्यवस्था को लोगों के साथ खड़ा रहना चाहिए, जस्टिस के खिल जस्टिस के साथ खड़ा रहना चाहिए, सच के साथ खड़ा रहना चाहिए और भ्रष्टाचार, करप्शन और सरकार की जो गलत नीतियां हैं उसके खिलाफ हमेशा बोलना चाहिए। ये देखिए दूसरी खबर है उन्नाव से। उन्नाव जिले में सीओडी है कृष्णा तिवारी को बुरी तरह पीट रहे हैं। छत्तीसगढ़ के एक डीएम ने एक आम लड़के को थप्पड़ मारा है। मतलब इसमें आप देख सकते हैं कि आम लड़के को डीएम किस तरीके से उनके पीछे भागते हुए थप्पड़ मारने के लिए उनको बर्बरता के साथ अपना प्रदर्शन कर रहे हैं, उसको मारपीट उस, इस कदर अपनी। भांकर मिश्रा ने शेयर किया है वीडियो और वो लिखते हैं कि पुलिस अधिकारी बेबस होकर अपने सीनियर से कह रहे हैं कि बीजेपी के जिला अध्यक्ष और विधायक पत्थर मार रहे हैं और साथ में बम भी बरसा रहे हैं। वीडियो में भाजपा नेता विमल भदौरिया का नाम ले रहे हैं पुलिस के अधिकारी। मतलब कि पुलिस के अधिकारी जो है अपने सीनियर को बोल रहे हैं कि भाजपा के जो नेता हैं वो हम पे लाठी चार्ज कर रहे हैं, बमबारी कर रहे हैं और इसके साथ वो कोई, कोई एक्शन लेने के बजाय वो अपने सीनियर को इस तरीके से सूचना देते हुए बताते हैं कि भाजपा के नेता उनके साथ किस तरीके से बर्ताव कर रहे हैं। मतलब भाजपा के जो नेता हैं वो शायद पुलिस के भगवान हो गए हों, जैसे जैसे उनके खिलाफ कोई एक्शन नहीं ले सकते हैं, वो उनके खिलाफ किस तरीके से गुंडागर्दी बीजेपी नेताओं की लगातार हमारे सामने आती है। इस पे हमारी प्रशासनिक व्यवस्था, हमारी योगी सरकार हो, हमारे विपक्ष के नेताओं, सब खामोश हैं। खामोश क्यों हैं आखिर वही जाने कि उनका राजनीतिक फ़ायदा है कि उनका सामाजिक फ़ायदा है, लेकिन समाज के हित में, लोगों के हित में बोलना पड़ेगा, क्योंकि देश की जो बर्बादी है वो अपनी चरम सीमा पर है। देश की स्थिति जो हो चुकी है, जिस तरीके से लगातार वीडियो आते हैं, आखिर यूपी की बात करें, यूपी में तो सीधा तौर से राम राज्य है, वही राम राज्य जिसमें महिलाओं का चीरहरण होता था। ना इसमें महिलाएं सुरक्षित हैं, ना बच्चे सुरक्षित हैं, और जनता की S T S C minority समाज की तो बात दूर की है, पेड़ से लगातार बांधकर मारा जा रहा है उन लोगों के लिए। आखिर इंसानियत लोगों के अंदर की मर चुकी है। इसके साथ ही क्रांति कुमार लिखते हैं, ब्राह्मण मीडिया का दबंग लकड़बग्गे होते हैं जो झुंड में हमला करते हैं, अकेले जाती है हिंसा करने से लकड़बग्गे को डर लगता है। मतलब क्रांति कुमार दबंग मीडिया को बोल रहे हैं लकड़बग्गे होते हैं और ये ग्रुप में ये अपने पूरे झुंड के साथ खबरों का जो एक तरीके से झुंड बनाकर प्रदर्शन करते हैं वो बहुत ही भयावह होता है। डिबेट शो में किस तरीके से गुंडागर्दी करते हैं, पत्रकारिता को किस तरीके से शर्मसार करते हैं। अंजना ओम कश्यप और रूबा, रूबी का लियाकत, तो ऐसे तमाम एंकर्स की मैं बात करूं, वो अपने डिबेट शो से लेके वो सच के खिलाफ नहीं बोलना चाहते, किस तरीके से अपनी पत्रकारिता को शर्मसार कर दिया। उनको तो पत्रकार कहते हुए मुझे शर्म आती है, वो जो सच नहीं लिख सकते। ये कलयुग नहीं है। बाबा साहब कहते हैं कि ये कलम युग है और कलम युग में जब आपकी कलम झूठ लिखने लगे ना तो इस देश की बर्बादी तय है। तो इसीलिए पत्रकारों को अपना सच लिखना चाहिए। सरकारों का क्या है, सरकार तो आती जाती रहती है, लेकिन पत्रकारों को अपनी निष्ठा लगन के साथ हमेशा सच के साथ खड़ा रहना चाहिए। इसके साथ रोहिणी सिंह लिखती है कि बंगाल में कार का टायर भी फट जाए तो हिंदुत्व खतरे में आ जाता है, पर पंचायत चुनाव में आग में जलता हुआ उत्तर प्रदेश किसी को नहीं दिख रहा। मीडिया के अधिकारी तौर गांधी जी के तीन बंदर बने हुए हैं। मतलब कि यूपी में जिस तरीके से लगातार यूपी चुनाव से पहले लगातार बर्बरता जो हो रही है, लोगों का जो लोगों के साथ जो भयानक स्थिति हो रही है, धार्मिक धार्मिक राजनीतिक जो दंगे भड़काने की कोशिश की की जा रही है, उसका पूरी प्लानिंग के साथ सरकार जोरों शोरों से काफ़ी लगी हुई है अपने काम में, लेकिन इस पर कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा है। इसके साथ ही रोहिणी सिंह ने प्रशासनिक व्यवस्था को टारगेट करते हुए लिखा कि हमारी जो प्रशासन व्यवस्था है वो गांधी जी के तीन बंदर बने हुए हैं, ना उसको कोई दिखाए, ना कुछ से कुछ दिखाई देता है, ना सुनाई देता है, और बोलना तो दूर की बात है। इसके साथ ही आप बताएँ मुझे कि किस तरीके से क्या ये सही है यूपी पुलिस की बर्ब, जो बर्बरता है, आखिर उसके हाथ जो बंधे हुए हैं वो कुछ बोलना नहीं चाहती है, जबकि प्रशासन व्यवस्था के हाथ में इतनी पावर होती है कि वो गलत के खिलाफ बोले। बाहर की कंट्रीज़ की अगर हम बात करें, वहीं प्रशासन व्यवस्था जनता के हित में काम करती है, लेकिन यहाँ की जो व्यवस्था है, यहाँ की जो पुलिस है, यहाँ की जो कोर्ट कचहरी है, वो नेताओं के हित में काम करती है, वो भ्रष्टाचार के हित में काम करती है, लेकिन जनता के हित में कोई नहीं बोलेगा। जो बोलेगा वो जेल की सलाखों के पीछे होगा। दिलीप मंडल लगातार लिखते रहते हैं, लेकिन इस पे भी हमारी सरकार कोई एक्शन नहीं लेती है। अगर कोई पत्रकार इस पे कुछ बोलेगा तो वो जेल की सलाखों के पीछे होगा। यहाँ इस देश में अपने राइट्स पे बोलना गलत बात है, अपने मौलिक अधिकारों की बात करना गलत बात है, सरकार से अपना हक की बात करना गलत बात है। अगर बात होगी तो सिर्फ राम राज्य की बात होगी, तो सिर्फ हिंदुत्व राष्ट्र की। कौन सा हिंदुत्व राष्ट्र है, कैसे हिंदुत्व राष्ट्र की आप कल्पना कर रहे हैं जिसमें कोई सुरक्षित नहीं है? इन सब चीज़ों को लेके आप लोगों की क्या प्रतिक्रिया है, अपनी राय ज़रूर दें। धन्यवाद।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।